राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार के घर पर हाल ही में हमला हुआ था। इस मामले से जुड़ा एक व्यक्ति नागपुर से एडवोकेट सदावर्ते के संपर्क में होने की बात कोर्ट में सामने आई थी और आज मुंबई पुलिस ने इस मामले से जुड़े नागपुर के एसटी कर्मचारी संदीप गोडबोले को गणेशपेठ पुलिस की मदद से हिरासत में लिया है। यह कर्मचारी एसटी में यांत्रिक पद पर कार्यरत था, जिसे बरतरफ किया गया है। शरद पवार के घर के बाहर हाल ही में आंदोलकों द्वारा जो हंगामा हुआ था, उस दौरान एडवोकेट सदावर्ते इस कर्मचारी के संपर्क में होने की बात पता चली थी। पुलिस द्वारा कार्रवाई कर आज नागपुर से इस कर्मचारी को गणेशपेठ पुलिस की मदद से हिरासत में लिया गया है। ऐसी जानकारी शहर के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार द्वारा दी गई है।
इसके बारे में ये तपास मुंबई पुलिस के द्वारा किया जा रहा है। इसके इन्वेस्टिगेशन के बारे में हमारे पास कोई जानकारी नहीं है, लेकिन ये फैक्ट है कि जो वहाँ आंदोलन हो रहा था उसमें राज्य के अलग अलग जगह के लोग शायद आंदोलन में सहभागी हुए होंगे। एक किसी व्यक्ति को मुंबई पुलिस यहाँ से ले गई है, बट क्या उसकी डिटेल्स है, क्या है, वो मुझे उसकी जानकारी नहीं। मैंने बताया मुंबई पुलिस की कुछ टीम आई थी, किसी को उन्होंने उनको चाहिए थे, वो उनको नागपुर पुलिस के हेल्प से उनको वो दिया गया है ताबे में। अब वो उस पर क्या आगे डिटेल्स है उसके बारे में मुझे जानकारी नहीं।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.